तो चलिए शुरू करते हैं। अब तक ये सुनकर मानो कहर की सांस रुक गई और उसके चेहरे पर घबराहट दिखने लगी। कहर जोर से चिल्लाई और बोली, प्लीज लिफ्ट को खोले, अंदर मेरा बच्चा है। कहर समझ गई थी कि वह बच्चा कोई और नहीं ईशान है। कहर की आंखों में आंसू आ गए थे। मेरा बेटा अंदर कैसे होगा, उसे सांस तुम्हारी होगी ना। कहर का गला रुद गया। वही लिफ्ट के अंदर ईशान ने एलविश को देखते हुए कहा, मुझे सुसु जाना है अंकल। ये सुनकर तो एलविश का दिमाग घूम गया और उसने ईशान को घूरते हुए कहा, तुम यहाँ पर वॉशरूम कैसे जा सकते हो, कंट्रोल करके रखो। तभी ईशान अपनी पीपी को पकड़कर उछलने लगा, प्लीज जल्दी, मुझे बहुत तेज सुसु आया हुआ है। अब आगे अंकल, मुझे बहुत तेज सुसु आया हुआ है, ईशान ने उछलते हुए कहा। एलविश ने भौहें उचकाकर ईशान को देखा और बोला, तुम्हें अभी सुसु आना था। तभी ईशान ने एल्फ को देखा और बोला, अब यह इनविटेशन देकर थोड़ी आएगा अंकल। एलविश ने देखा ईशान अपनी पीपी को पकड़कर अपने दोनों पैरों को जोड़कर खड़ा था, शायद उसे बहुत सच में बहुत तेज सुसु आया हुआ था। एलविश परेशान हो गया था, वह कर भी क्या सकता था, लिफ्ट खराब हो चुकी थी। एलविश ने ईशान को दिखा और बोला, अब तुम क्या करोगे? तभी ईशान ने एलविश को गुस्से से देखा और बोला, सुसु। एलविश ने कहा, क्या तुम थोड़ा भी कंट्रोल नहीं कर सकते? तभी ईशान चीखते हुए बोला, नहीं। उसका मुंह अजीब सा बन गया था। वही कहर डर गई थी, उसे ईशान की बहुत फिक्र हो रही थी, अंदर उसका बेटा कैसा होगा। ओहना ने लिफ्ट ठीक कर रहे आदमी की तरफ देखा और बोली, कितना वक्त लगेगा, देखिए प्लीज जल्दी करिए, मेरा फोर साल का बेटा अंदर है। ये सुनकर वह लिफ्ट ठीक कर रहा शख्स हैरान हो गया। वही जायद को जब ये पता चला कि लिफ्ट में एलविश है, उसने जल्दी से एक्सपर्ट टीम को बुलाया जो कंट्रोल रूम में थी और देख रही थी कि कहां पर गड़बड़ हुई है। वही ईशान ने सुकून से अपनी आंखें बंद कर ली और उसके होठों पर मुस्कान आ गई। वही एलविश दूसरी तरफ मुंह करके खड़ा था। एलविश ने खुद से कहा, यह उसे क्या क्या देखना और सहना पड़ रहा है। वही ईशान ने अपने शॉर्ट पैंट की जीप को बंद किया और एलविश की तरह पलटा और बोला, अंकल हो गया। एलविश ने ईशान को घूर कर देखा और फिर अजीब सा मुंह बनाकर बोला, अच्छा ठीक है, अब वहां से हटो। ईशान एलविश के बगल में आकर खड़ा हो गया। तभी लिफ्ट हिलने लगी और एक तेज आवाज हुई, शिफ्ट एकदम से नीचे गई और धड़ाम से गिर गई। ये देखकर तो ईशान और एलविश दोनों हैरान हो गए। एलविश ने जल्दी से इंसान को अपनी गोद में उठा लिया और ईशान ने डर की वजह से एलविश को कसकर पकड़ लिया और बोला, अंकल। तभी एलविश ने ईशान के पीठ पर हाथ फेरते हुए कहा, रिलैक्स, कुछ नहीं हुआ है। ईशान डर गया था और को कसकर पकड़कर खड़ा था। लिफ्ट अभी भी नहीं खुली थी। एलविश ने ईशान के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा, शांत हो जाओ। तभी ईशान ने अपना छोटा सा सिर उठाकर एलविश को देखा और बोला, अंकल क्या हम यहाँ से कभी नहीं निकाल पाएंगे? तभी एलविश ने ईशान को देखा और बोला, हम यहाँ से जरूर निकलेंगे बाहौल, बस अभी लिफ्ट खुल रही है। ईशान ने धीरे से अपना सिर हिला दिया। ईशान को देखा और सोचने लगा, उसका भाई जैसा कि एलविश के बार में रहा था। एलविश तो वैसे बिल्कुल नहीं था, वह तो बहुत अच्छा था। यह अंकल तो बहुत ही प्यारे हैं, उन्होंने मेरी हेल्प की। वही कहर उसका तो दिल बैठ गया और आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए। लिफ्ट के अंदर ईशान को सफोकेशन होने लगी और वह बोला, अंकल मुझे सांस नहीं आ रही, यह सब इंसान की घबराहट की वजह से हो रहा था। तभी एलविश ने ईशान के छोटे से चेहरे को देखा और बोला, क्यों तुम ऐसा इमेजिन करो कि तुम स्पेस में हो। तभी ईशान बोला, अंकल मैं इतना भी बेवकूफ़ नहीं हूँ, हम अभी स्पेस में नहीं लिफ्ट में है और अगर अभी थोड़ी देर में लिफ्ट नहीं खुली तो हम दोनों हमेशा के लिए ही रह जाएंगे। करीब वन घंटा हो गया था। एलविश को अपनी गोद में लेकर खड़ा था। तभी लिफ्ट अचानक से खुल गई और एकदम से लिफ्ट के अंदर रोशनी हो गई। ये देखकर एलविश और ईशान दोनों ही चौंक गए। ईशान ने अपना सिर झटके से घुमाकर देखा तो सामने एक्सपर्ट टीम के साथ साथ उसकी मम्मा भी खड़ी थी और जायद भी खड़ा था। ईशान ने जोर से कहा, मम्मा। कहर ने देखा कि उसका बेटा एलविश की गोद में था। कहर को यह उम्मीद नहीं की थी कि लिफ्ट के अंदर उसे एलविश भी मिल जाएगा और उसका बेटा और एलविश दोनों साथ में थे। ये देखकर तो कहर घबरा गई। कहर अपने सामने एलविश की गोद में ईशान को देखकर घबरा सी गई। वही एलविश कहर को देख रहा था। एलविश ने अपने कदम बाहर की तरफ बढ़ा दिए। तभी कहर जल्दी से एलविश की तरफ और ईशान रोते हुए बोला, मम्मा। ईशान डर गया था। कहर ने एलविश की गोद से लगभग ईशान को छीन लिया और अपने सीने से लगा लिया और प्यार से ईशान के गालों को चूमते हुए बोली, मैंने तुम्हें मना किया था ना कि वार्ड से बाहर मत जाना। कहर इमोशनल हो गई और बोली, तुम्हें बहुत मार पड़ेगी। तभी एलविश कहर और ईशान को देख रहा था। एलविश ने अपना हाथ देखा जिससे कहर ने ईशान को छीन लिया था। कहर का ये करना एलविश को पसंद नहीं आया। एलविश कहर को देख रहा था जो अपने बच्चों को दुलार रही थी और थोड़ी परेशान लग रही थी। तभी ईशान धीरे से बोला, सॉरी मम्मा। इस पर कहर ईशान को थोड़ा डांटे हुए बोली, तुम्हारी इन्हीं शैतानियों की वजह से मैं तुम्हें कहीं नहीं लेकर जाती। ईशान अपनी मम्मा की डांट सुनकर एलविश को देखने लगा और बोला, मम्मा इन अंकल ने मेरी हेल्प की। कहर ने अपना सिर घुमाकर एलविश को देखा। एलविश और कहर की नजरें आपस में मिलते ही दोनों ने ही अपनी नजरें दूसरी तरफ कर ली, लेकिन दूसरे ही पर एलविश ने तिरछा मुस्कुराते हुए कहर कए देखने लगा। एलविश कहर से उम्मीद कर रहा था कि वह उसे thank you बोले, लेकिन कहर ने एलविश को thank you नहीं बोला। ये देखकर एलविश को गुस्सा आ गया, कितनी ढीठ औरत है, कम से कम वह उसे thank you तो बोल ही सकती है क्योंकि उसने उसके शैतान बेटे को इतनी देर तक टॉलरेट किया था। कहर वहां से जाने लगी। ये देखकर एलविश ने अपने होंठ भींच लिए। तभी कहर को किसी ने आवाज देते हुए कहा, मैं यह आईपैड क्या आपका है? कहर ने आईपैड को देखा। तभी ईशान ने आईपैड को लपक कर पकड़ लिया और बोली, यह मेरा है। तभी ईशान ने एलविश की तरफ देखा और बोला, अंकल। एलविश ने ईशान की तरफ देखा तो ईशान बोला, thanks. कहर ने अपने होंठ भींच लिया। कहर बस जल्द से जल्द ईशान को एलविश के सामने से लेकर दूर चली जाना चाहती थी।
मम्मा मम्मा। तभी कहर को किसी के पुकारने की आवाज आई और उसके भाव बदल गए। उसके माथे पर पसीने की बूंदें आ गई। एलविश ने उसे आवाज की दिशा में देखा तो दो बच्चे कॉरिडोर से चलते हुए रॉब से आ रहे थे। उन दोनों बच्चों को देखकर एलविश दंग रह गया। वह दोनों दिखने में बिल्कुल एक जैसे थे, उनकी हाइट एक जैसी थी, उन्होंने कपड़े भी सेम पहन रखे थे और उनका फेस भी सेम था। फिर एलविश ने ईशान को देखा, वह भी बिल्कुल उनके जैसा ही दिखता है। वह दोनों बच्चे घमंड से चलते हुए कहर की तरफ आ रहे थे। कहर ने एलविश की नजरों को देखा और फिर जल्दी से पीछे घूमकर देखा, आहान और विहान चलकर आ रहे थे। अहाना ने अपनी मम्मा को देखा और जल्दी से उनके पास दौड़कर आ गया और बोला, मम्मा आप कहाँ थे? तभी विहान भी दौड़कर अपनी मम्मा के पास आ गया और कहर को देखते हुए बोला, मम्मा हम आपको कब से ढूंढ रहे हैं, ईशान भाई मिले क्या? एलविश आश्चर्यचकित नजरों से उन तीनों बच्चों को देख रहा था, उसे कुछ भी समझ नहीं आ रहा था। वही जायद के फेस पर भी हैरत वाले एक्सप्रेशन थे, क्या ये तीनों बच्चे कहर के हैं? वहीं एलविश को याद आया कि सीसीटीवी फुटेज में उसने विहान को दो जगह देखा था, इसका मतलब ये था कि वह बच्चे ही दो थे, लेकिन अब तो उसे तीन दिखाई दे रहे थे। क्या उसकी आंखों में खराबी आ गई थी? कहर ने ईशान और आहान को डांटे हुए कहा, तुम दोनों वार्ड से बाहर क्यों आए हो? मैंने तुम दोनों को मना किया था, तुम तीनों मेरी बिल्कुल नहीं सुनते हो, मैं तुम तीनों को उल्टा लटका दूंगी। कहर ने अपने तीनों बच्चों को डांटे हुए कहा। अपनी मम्मा की डांट सुनकर आहान, ईशान और विहान तीनों का मुंह अटक गया। तुरंत सिर झुकाकर कहर के सामने खड़े थे। कहर गुस्से से बोली, चलो तुम तीनों, तुम तीनों की अब खैर नहीं। इतना कहते हुए कहर ने ईशान का कान पकड़ा और उसे वार्ड की तरफ ले जाने लगी और बोली, तुम हद से ज्यादा शैतान हो गए हो। वही अपने मम्मा का गुस्सा देखकर अहान और विहान भी जल्दी जल्दी उनके पीछे चले गए। आह मम्मा दर्द हो रहा है, मम्मा मेरा कान उखड़ गया, ईशान दर्द से करते हुए बोला। कहर उसे गुस्से में खींचकर लेकर जा रही थी। अहान विहान भी डर गए थे और अपने नन्हे नन्हे पैरों से भाग रहे थे, वरना उनके मम्मा उनकी भी परेड लगा देगी। वहीं पर कुछ लोग यह नजारा देखकर मुस्कुरा रहे थे और एलविश के मन में कई सवाल दे, क्या ये तीन बच्चों की माँ है? एलविश अपने हाथ बीच लिए कहर ईशान का कान खींचकर उसे वार्ड के अंदर लेकर गई और ईशान कराहते हुए बोला, मम्मा दर्द हो रहा है। तभी कहर गुस्से से बोली, गलती करोगे तो पनिशमेंट मिलेगी। कहर ने ईशान को हॉस्पिटल बेड पर लेटा दिया और उसकी बम पर मरते हुए बोली, आगे से तुम अपनी मम्मा की बात मानोगे। अपनी मम्मा का गुस्सा देखकर ईशान, आहान, विहान दोनों डर गए। उन्हें ऐसा लग रह रहा था कि अगली बारी उनकी है, इसलिए वह दबे पांव चलकर इस तरफ आने लगे। वही ईशान चिल्ला रहा था जैसे उसे बहुत जोर जोर से लग रही हो। वही डॉक्टर और नर्स ये देख मुंह दबाकर हंस रहे थे, क्योंकि सबको दिख रहा था कि ईशान नौटंकी कर रहा है, क्योंकि कहर उसे इतनी भी जोर से नहीं मार रही थी।
जितना वह चिल्ला रहा था तभी कहर ने गुस्से से कहा, अहान विहान कहाँ हो तुम? कहर ने इधर उधर देखा लेकिन उसे अहान और बिहान कहीं नहीं दिखे। उसी वक्त उसके कानों में आवाज गई, मम्मा। तभी कर अपने पैरों के पास देखा तो उसके दोनों बेटे कान पड़कर उसके पास बैठे थे और तेरी नजरों से उसे देख रहे थे। सॉरी मम्मा। वही ईशान का बम तो लाल हो गया था और उसे अब सच में दर्द हो रहा था। उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए। उसकी मम्मी से बिल्कुल प्यार नहीं करती वह। इतनी देर से लिफ्ट में बंद था लेकिन उसकी मम्मा ने उसे प्यार नहीं किया बल्कि उसे गुस्से से पनिश कर रही है। कहर ने घूरकर विहान और आहान को देखा और घूरते हुए बोले, तुम दोनों का ये drama खत्म होगा, चुपचाप खड़े हो जाओ। अपनी मम्मा की डांट सुनकर आहान और विहान दोनों ही जल्दी से खड़े हो गए। वही वार्ड में मौजूद डॉक्टर और नर्स ये सब देख रहे थे और मुस्कुरा रहे थे। उन्हें एक बच्चे और माँ का प्यार और एक अलग सा बॉन्ड दिखाई दे रहा था, ऐसा बॉन्ड जो साफ रहा था कि इन लोगों में कितना प्यार था। उन लोगों को भी कहर और उनके तीन बच्चों की आसपास अपनेपन से महसूस हो रहा था। ईशान पलटकर अपने बम देखने की कोशिश कर रहा था। ईशान अपनी आंखों को मिलते हुए बैठकर रोने लगा। वही अहान और बिहान भी मोटे मोटे आंसू बहने लगे। कहर अपने तीनों बेटों को घूर रही थी। वही एलविश डॉक्टर मनोज दास के केबिन में बैठा था और डॉक्टर मनोज दास एलविश को ये बता रहे थे कि उसके जैसा डिसऑर्डर दो और लोगों को है जो इस डिसऑर्डर से सफर कर रहे। मैं डॉक्टर मनोज दास एलविश को बहुत कुछ बोल रहे थे लेकिन एलविश का ध्यान तो अभी थोड़ी देर पहले हुए इंसिडेंट पर था। क्या इन फाइव सालों में उसने तीन बच्चों को जन्म दिया, ये सोच सोच कर एलविश का दिमाग खराब हो रहा था। एलविश गुस्से से कांप पर आया था। उसका ना जाने क्यों अंदर से खून खौल रहा था। उसके सीने में एक अजीब सा दर्द भर गया था। डॉक्टर मनोज दास ने अपनी बात खत्म की और एलविश की तरफ देखा और बोले, तो मिस्टर ऑलवेज क्या कहना है आपका? एलविश तो अपने में ही खोया हुआ था, उसे ना ही डॉक्टर मनोज दास की बात सुनाई दे रही थी और ना ही उन्होंने नहीं दिखाई दे रही थी। डॉक्टर मनोज दास समझ गए थे कि एलविश ने उनकी एक भी बात नहीं सुनी, लेकिन उनकी हिम्मत कहा कि एलविश को कुछ बोल दे। डॉक्टर मनोज दास एक फाइल उठाकर उसमें अहान और विहान की रिपोर्ट देखने लगे तो लगभग सिम्टम्स सिमिलर थे। उनकी बॉडी में भी वही सेंटेंस होते थे जो एलविश की बॉडी में होते थे। डॉक्टर मनोज दास का अपने भाई की लेबोरेटरी में जाना बहुत जरूरी था। वहीं पर उन्हें शायद एंटीडोट मिल जाए या फिर इस एलर्जी को कम करने का कोई ऐसा तरीका जिससे कंट्रोल किया जा सके। कहर गुस्से से जाकर सोफे पर बैठी हुई थी और वही ईशान, आहन और विहान तीनों रो रहे थे। तभी वह अपने नन्हे नन्हे पैरों से चलते हुए अपनी मम्मा के पास आए और जबरदस्ती उसकी गोद में चढ़ने लगे। मम्मा सॉरी, लेकिन कहर उन्हें गोद में लेने की जरूरत नहीं उठा रही थी। ये देखकर तो ईशान, आहन और विहान तीनों रोने लगे। कहर ईशान का कान खींचकर उसे वार्ड के अंदर लेकर गई और ईशान कराहते हुए बोला, मम्मा दर्द हो रहा है। तभी कहर गुस्से से बोली, गलती करोगे तो पनिशमेंट मिलेगी। कहर ने ईशान को हॉस्पिटल बेड पर लेटा दिया और उसकी बम पर मरते हुए बोली, आगे से तुम अपनी मम्मा की बात मानोगे। अपनी मम्मा का गुस्सा देखकर ईशान, आहन, विहान दोनों डर गए। उन्हें ऐसा लग रह रहा था कि अगली बारी उनकी है, इसलिए वह दबे पांव चलकर इस तरफ आने लगे। वही ईशान चिल्ला रहा था जैसे उसे बहुत जोर जोर से लग रही हो। वही डॉक्टर और नर्स ये देख मुंह दबाकर हंस रहे थे, क्योंकि सबको दिख रहा था कि ईशान नौटंकी कर रहा है, क्योंकि कहर उसे इतनी भी जोर से नहीं मार रही थी जितना वह चिल्ला रहा था। तभी कहर ने गुस्से से कहा, अहान विहान कहाँ हो तुम? कहर ने इधर उधर देखा लेकिन उसे अहान और बिहान कहीं नहीं दिखे। उसी वक्त उसके कानों में आवाज गई, मामा। तभी का अपने पैरों के पास देखा तो उसके दोनों बेटे कान पड़कर उसके पास बैठे थे और तेरी नजरों से उसे देख रहे थे। सॉरी मम्मा। वही ईशान का बम तो लाल हो गया था और उसे अब सच में दर्द हो रहा था। उसकी आंखों में मोटे मोटे आंसू आ गए। उसकी मम्मी से बिल्कुल प्यार नहीं करती। वह इतनी देर से लिफ्ट में बंद था लेकिन उसकी मम्मा ने उसे प्यार नहीं किया बल्कि उसे गुस्से से पनिश कर रही है। कहर ने घूरकर विहान और आहान को देखा और घूरते हुए बोले, तुम दोनों का ये drama खत्म होगा, चुपचाप खड़े हो जाओ। अपनी मम्मा की डांट सुनकर आहान और विहान दोनों ही जल्दी से खड़े हो गए। वही वार्ड में मौजूद डॉक्टर और नर्स ये सब देख रहे थे और मुस्कुरा रहे थे। उन्हें एक बच्चे और माँ का प्यार और एक अलग सा बॉन्ड दिखाई दे रहा था, ऐसा बॉन्ड जो साफ रहा था कि इन लोगों में कितना प्यार था। उन लोगों को भी कहर और उनके तीन बच्चों की आसपास अपनेपन से महसूस हो रहा था। ईशान पलटकर अपने बम देखने की कोशिश कर रहा था। ईशान अपनी आंखों को मिलते हुए बैठकर रोने लगा। वही अहान और बिहान भी मोटे मोटे आंसू बहने लगे। कहर अपने तीनों बेटों को घूर रही थी। वही एलविश डॉक्टर मनोज दास के केबिन में बैठा था और डॉक्टर मनोज दास एलविश को ये बता रहे थे कि उसके जैसा डिसऑर्डर दो और लोगों को है जो इस डिसऑर्डर से सफर कर रहे हैं। डॉक्टर मनोज दास एलविश को बहुत कुछ बोल रहे थे लेकिन एलविश का ध्यान तो अभी थोड़ी देर पहले हुए इंसिडेंट पर था। क्या इन फाइव सालों में उसने तीन बच्चों को जन्म दिया? ये सोच सोच कर एलविश का दिमाग खराब हो रहा था। एलविश गुस्से से कांप पर आया था। उसका ना जाने क्यों अंदर से खून खौल रहा था। उसके सीने में एक अजीब सा दर्द भर गया था। डॉक्टर मनोज दास ने अपनी बात खत्म की और एलविश की तरफ देखा और बोले, तो मिस्टर ऑलवेज क्या कहना है आपका? एलविश तो अपने में ही खोया हुआ था, उसे ना ही डॉक्टर मनोज दास की बात सुनाई दे रही थी और ना ही उन्होंने नहीं दिखाई दे रही थी। डॉक्टर मनोज दास समझ गए थे कि एलविश ने उन एक भी बात नहीं सुनी, लेकिन उनकी हिम्मत कहा कि एलविश को कुछ बोल दे। डॉक्टर मनोज दास एक फाइल उठाकर उसमें अहान और विहान की रिपोर्ट देखने लगे तो लगभग सिम्टम्स सिमिलर थे उनकी।
बॉडी में भी वही सेंटेंस होते थे जो एलविश की बॉडी में होते थे। डॉक्टर मनोज दास का अपने भाई की लेबोरेटरी में जाना बहुत जरूरी था, वहीं पर उन्हें शायद एंटीडोट मिल जाए या फिर इस एलर्जी को कम करने का कोई ऐसा तरीका जिससे कंट्रोल किया जा सके। कहर गुस्से से जाकर सोफे पर बैठी हुई थी और वही ईशान, आहन और विहान तीनों रो रहे थे। तभी वह अपने नन्हे नन्हे पैरों से चलते हुए अपनी मम्मा के पास आए और जबरदस्ती उसकी गोद में चढ़ने लगे। मम्मा सॉरी, लेकिन कहर उन्हें गोद में लेने की जरूरत नहीं उठा रही थी। ये देखकर तो ईशान, आहन और विहान तीनों रोने लगे। कहर के तीनों बेटे उसके सामने खड़े थे कान पड़कर और उससे सॉरी बोल रहे थे, लेकिन आज कहर का दिल नहीं पिघला। नन्हे नन्हे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों को देखकर वार्ड में मौजूद नर्स और डॉक्टर प्यार के साथ साथ थोड़ी दया भी आ रही थी, लेकिन वह ये भी जानते थे कि तीनों बच्चे कितने शैतान थे। उनके मम्मा बिल्कुल सही कर रही हैं। तभी कहर ने अपनी तेज आवाज में उठकर बोली, तुम तीनों अपना ये drama बंद करो और जाकर बेड पर बैठ जाओ। डॉक्टर तुम्हारा चेकअप कर रहे करेंगे, अगर उन्हें जरा भी परेशानी हुई तो तुम तीनों से मैं बात करना भी बंद कर दूंगी। अपनी मम्मा की वार्निंग सुनकर ईशान, आहान, विहान तीनों को रोना आ गया। तीनों की बड़ी बड़ी आंखों में मोटे मोटे आंसू बाहर निकलने को तैयार थे। एलविश और डॉक्टर मनोज दास आपस में कुछ डिस्कस कर रहे थे। वह दोनों अभी कुछ इम्पोर्टेंट टॉपिक पर बात कर ही रहे थे कि एकदम से डॉक्टर के केबिन का डोर ओपन हुआ और एक शख्स अंदर दाखिल हुआ। डॉक्टर मनोज दास ने उस शख्स को देखा और बोले, आप? कहर केबिन के अंदर आई, उसके हाथ में एक फाइल थी। उसने देखा कि पहले से ही कोई शख्स डॉक्टर मनोज दास के पास बैठा हुआ है। कहर को रिलायंस हुआ कि शायद वह गलत टाइम पर आ गई और वह उन दोनों की कन्वर्सेशन के बीच में आकर उनकी कन्वर्सेशन को बर्बाद कर दिया। कहर ने कहा, सॉरी डॉक्टर, मैं बाद में आती हूँ। यह आवाज़ सुनकर एलविश ने अपने होंठ भींच लिए। कहर एलविश एक दूसरे का फेस नहीं देख सकते थे क्योंकि कहर के सामने एलविश की बैक थी। डॉक्टर मनोज दास ने जल्दी से कहा, नो प्रॉब्लम कहर रघुवंशी। कहर ने अपने कदम मनोज दास की डेस्क की तरफ बढ़ा दिए और फिर बोली, डॉक्टर। कहर को देखते हुए डॉक्टर दास ने उसको बैठने का इशारा किया। कहर ने चेयर को खींचा और फिर उस पर बैठ गई। उसकी नज़र अभी अपने बगल में बैठे शख्स पर नहीं गई थी। आपने जो फाइल मुझसे मंगवाई थी यह वही है, इसमें आपको बाकी की सारी डिटेल्स मिल जाएगी। डॉक्टर मनोज दास ने कहर के हाथ से फाइल ली। अचानक उसकी नज़र अपने बगल में बैठे शख्स पर गई और वह चौंक गई। दूसरे ही पल उसके भाव बदल गए। अब कहर नर्वस दिखने लगी और वह इस केबिन से जल्दी चली जाना चाहती थी। वही एलविश उसके दिमाग में तो यही चल रहा था कि कहर तीन बच्चों की माँ है रियली, लेकिन दिखने में बिल्कुल नहीं लगती थी। फाइव साल बाद वह उससे मिला और अब सच्चाई ये थी कि वह बहुत आगे बढ़ चुकी थी। उसके बड़ी फैमिली थी, तीन बच्चे और एक पति। उसको धोखा देने के बाद इसने अपना संसार बसा लिया था और सिर्फ फाइव साल में इसके तीन बच्चे। एलविश को ये बात हजम नहीं हो रही रही थी। कहर ने सोचा कि क्यों वह एलविश के बारे में सोच ही क्यों रही हूँ। कहर ने जो फाइल डॉक्टर मनोज दास को दी थी वह उसके बच्चों की पिछली सारी मेडिकल रिपोर्ट्स थी। कहर चाहती थी उसके बच्चे जल्दी ठीक हो जाए, वह अपने बच्चों को ठीक करने के लिए किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार थी। डॉक्टर मनोज दास को एक कॉल आ गया और उन्होंने अपने फोन की तरफ देखा। कहर और एलविश की तरफ देखते हुए बोले, एक्सक्यूज मी, मेरी वाइफ वेटिंग रूम में वेट कर रही हैं, मैं बस थोड़ी देर में आता हूँ, कहते हुए डॉक्टर मनोज दास वहां से बाहर चले गए। अब उस केबिन में सिर्फ कहर और एलविश दोनों बैठे हुए थे और दोनों में से कोई कुछ नहीं बोल रहा था। करंटली उस गहरे सन्नाटे को तोड़ते हुए एक आवाज वहां गुंजी, तो तुमने शादी कर ली। कहर ने टेबल को कसकर पकड़ लिया क्योंकि यह आवाज किसी और की नहीं एलविश की थी। एलविश की आवाज ठंडी और विदाउट इमोशन। कहर ने ऐसा पैटर्न किया जैसे उसने कुछ सुना ही नहीं। कहर अपनी जगह से खड़ी हुई और केबिन में ही बने हुए बुक सेल की तरफ चली गई। वही एलविश ने गुस्से से अपने होंठ भींच लिए कहर के द्वारा खुद को इस तरीके से इग्नोर होता हुआ देखकर। एलविश का मेल ईगो हट हो गया था और अब वह रिवेंज लेना चाहता था। कहर कई सारी बुक्स को देख रही थी जो मेडिकल से ही रिलेटेड थी। डॉक्टर मनोज दास को बुक्स रीडिंग का शौक था, लेकिन कहर को वहां पर कुछ नोवेल्स भी मिली। कहर ने सोचा कि जब तक डॉक्टर मनोज दास नहीं आ जाते जब तक वह यहीं पर टाइम पास करेगी। कहर अभी एक एक कर बुक्स को चेक रही थी कि किसी ने पढ़कर उसे अपनी तरफ घुमाया और उसे बुक सेल के अगेंस्ट प्रेस कर दिया, जिससे कहर के मुंह से आह निकल गई और उसने अपना सिर उठाकर सामने देखा तो एलविश गुस्से से उसे घूर रहा था। एलविश का फेस इतना सर्द था कि वह एक पल के लिए स्तब्ध रह गई। एलविश के इस अटैक से कि कहर को बिल्कुल भी उम्मीद नहीं थी। मैं तुमसे कुछ पूछा था, एलविश ने दांत पीसते हुए सर्द लहजे कहा। कहर ने धीरे से कहा, मिस्टर अग्निवंशी, क्या आपको मुझसे कोई काम है? एलविश ने अपने होंठ भींचते हुए कहर को देखा। कहर ने बिना किसी भाव के कहा, प्लीज आप थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन रखिए, अगर यहाँ पर कोई आ गया तो हमें ऐसे देखकर उसे गलतफहमी हो सकती है और आपकी तो इतनी बड़ी रेपुटेशन है, मैं नहीं चाहती कि मेरी वजह से आपकी रेपुटेशन डाउन हो जाए और उसका ब्लेम मुझ पर आए। कहर ने एलविश की आंखों में आंखें डालकर कहा। कहर को इतना निडर होकर ये सब कहते देखकर एलविश अंदर से हैरान था कि कहर के चेहरे पर उसे कोई गिल्ट सॉरी जैसा भाव नहीं नजर आ रहा था। क्या उसने जो फाइव साल पहले किया उसे जरा फर्क नहीं पड़ता? क्या उसके लिए बस ये सिर्फ एक खेल की तरह था? इसका मतलब कि कहर ने फाइव साल पहले जो डिसीजन लिया था उसका उसे जरा भी रिग्रेट नहीं था और वह अपनी लाइफ में अपनी डिसीजन से खुश थी। एलविश के अंदर तो आग लगी हुई थी और गुस्से से बहुत जल रहा था। वह किसी न किसी तरीके से कहर को बस हर्ट करना चाहता था। एलविश ने गुस्से से कहर का हाथ पकड़ लिया और दबाते हुए बोला, मेरी रेपुटेशन तो तुम पहले ही बर्बाद कर चुकी हो। कहर रघुवंशी यहाँ अच्छा बनने का नाटक कर रही हो। कहर ने अपने होठों को भींच लिया। फाइव साल पहले वह सब कुछ छोड़कर चली गई थी और उसे पता था कि एलविश की कितनी रेपुटेशन है, शायद उसकी वजह से बर्बाद भी हो गई होगी। कहर को रिग्रेट नहीं था क्योंकि एलविश डिजर्व करता था। कहर ने एलविश से अपना हाथ छुड़ाया और मसलते हुए देखने लगी क्योंकि एलविश ने इतनी जोर से पकड़ रखा था कि उसके हाथ पर निशान बन गया था और ब्लड रुक गया था। You bloody monster, कहर गुस्से में अपने हाथ को धीरे से रब करते हुए बोली। एलविश किया एब्रो सिकुड़ गई और उसने गुस्से से कहा, क्या कहा तुमने? कहर ने गुस्से से एलविश को खुद से दूर धक्का दिया और वहां से जाने लगी। तभी एलविश ने कहर को दोबारा से दबोच लिया। Leave me you monster, Elvish ने कहर के लिप्स पर झुककर बाइट कर ली। कहर की आंखें चौड़ी हो गई, उसके होठों से ब्लड आने लगा था। एलविश सेकंड में पीछे हो गया और उसने गुस्से में जोर से उसके होठों को रगड़ और बोला, यस I am monster. ये सब इतना सडन हुआ था कि कहर को कुछ समझ नहीं आया, लेकिन अपने होठों में हो रहे तेज दर्द की वजह से उसने एलविश की फिंगर को जोर से बाइट कर ली, जिससे एलविश की फिंगर पर उसके दांतों के निशान बन गए थे और वह जगह नीली पड़ गई थी। एलविश कहर को देखने लगा और फिर उसके होठों पर तिरछी मुस्कुराहट आ गई। कहर ने गुस्से में इतनी जोर से उसकी फिंगर पर बाइट कर ली थी कि उसे रियलाइज ही नहीं हुआ कि वह ये क्या कर रही है। कहर हड़बड़ा गई, लेकिन एलविश पीछे नहीं हुआ तो कहर ने उसका हाथ दूर झटक दिया और गुस्से में बोली, हाँ डेयर you. इससे आगे कहर कुछ बोलती उससे रूम का दरवाजा खुल गया और कहर ने हड़बड़ा कर उस तरफ देखा, लेकिन उसे कोई नहीं दिखा। मम्मा, कहर के कान में जैसे ही आवाज गई उसने नीचे देखा तो उसके तीनों बेटे उसे ढूंढ रहे थे। कहर ने एलविश को जल्दी से खुद से दूर धक्का दिया और ईशान, अहान, विहान तुम तीनों यहाँ। कहर ऐसी लग रही थी जैसे उसकी कोई चोरी पकड़ी गई हो। वह नर्वस हो गई थी अपने बेटों के सामने। ईशान, अहान और विहान ने अपनी मम्मा को देखा और फिर उनकी तरफ आते हुए बोला, मम्मा कहाँ थे आप? मैंने तुम तीनों को कहा था ना कि वार्ड में रहना, तो तुम तीनों यहाँ क्या कह रहे हो? कहर अपने तीनों बेटों पर गुस्सा करते हुए बोली। अहान, विहान और ईशान तीनों का मुंह लटक गया। उन्हें लगा था कितना वक्त बीत गया है तो उनकी प्यारी मम्मा का गुस्सा ठंडा हो गया होगा और वह उन्हें पहले की तरह प्यार और दुलार करेगी, लेकिन उनकी मम्मा तो आज अभी भी उन पर गुस्सा ही कर रही थी। अचानक आहन, ईशान और विहान की नजर एलविश पर गई जो उन्हें ही घूर कर देख रहा था। आहान और विहान तो एलविश को गुस्से से घूर रहे थे। वहीं ईशान ने एलविश को देखा तो अपने नन्हे नन्हे पैरों से दौड़ता हुआ उसकी तरफ भागा और बोला, अंकल। एलविश थोड़ा हैरान हुआ, लेकिन फिर उसने ईशान को देखा। ईशान एकदम से एलविश की तरफ जंप मारा तो एलविश ने उसे उठा लिया। ये देखकर कहर हैरान हो गई और उसके अंदर डर ने जन्म ले लिया। वही अहान और विहान तो मुंह फाड़े अपने भाई को देख रहे थे जो ऐसे खुश हो रहा था जैसे उसे कोई ट्रॉफी मिल गई हो। एलविश को नहीं पता था कि उसका ईशान के साथ क्या कनेक्शन था, लेकिन एक अजीब सा सुकून मिल रहा था उसे अपने गोद में लेकर। ईशान ने एलविश को देखा और बोला, thank you so much uncle, आपने लिफ्ट में मेरी मदद की। कहते हुए ईशान थोड़ा शर्माया। कहर के लिए ईशान का ये रिएक्शन शॉकिंग था। एलविश को देखकर वह इतना एक्साइटेड हो गया है। एलविश ने ईशान की तरफ देखा। लिफ्ट में इस बच्चे ने उसे बहुत परेशान किया था, पर फिर भी यह प्यारा तो है और उतना ही हैरान। कहर एलविश और ईशान के इस बॉन्ड को देखकर अंदर से घबरा रही थी। यह नहीं होना चाहिए, मुझे अपने बेटे को इस आदमी से दूर रखना है। कहर ने अपने कदम एलविश की तरह बढ़ा दिए। एलविश ने जब कहर को अपनी तरफ आते हुए देखा तो उसकी भौहें तन गई। वही ईशान भी अपनी मम्मा को देखने लगा। कहर एलविश के सामने अगर खड़ी हो गई और गुस्से से बोली, ईशान। ईशान डर गया और उसने एलविश को मजबूती से पकड़ लिया। अगर एलविश ने उसे पकड़कर नहीं रखा होता तो वह नीचे गिर जाता। ये कैसा बिहेवियर है तुम्हारा, किसी भी अनजान शख्स के पास तुम कैसे जा सकते हो? मैंने तुम्हें बोला है ना कि किसी भी अनजान शख्स से बात मत किया करो जिसे तुम जानते नहीं। अपनी मम्मा की डांट सुनकर ईशान का मुंह बन गया और उसने धीरे से कहा, मम्मा लेकिन यह अंकल तो वही हैं जिन्होंने लिफ्ट में मेरी मदद की, क्या आप भूल गई? आपको पता मम्मा मैं कितना डर गया था, इन अंकल ने मेरे को कंफर्ट किया। तभी कहर ईशान को जोर से डांटती और बोली, और आजकल तुम बहुत बोलने लगे हो, चलो मेरे पास आओ। कहते हुए कहर ने अपना हाथ आगे बढ़ाया। वही एलविश को कहर की बात चुभ गई थी। अजनबी, क्या मैं इसे अजनबी लगता हूँ? ईशान कहर की गोद में नहीं जा रहा था। मम्मा मेरे को डांटती रहती है, वह मुझ पर गुस्सा करती है और वह बिल्कुल भी मुझसे प्यार नहीं करती। ईशान ने रोने जैसा मुंह बनाकर कहा, ईशान मम्मा के पास नहीं जाएगा। कहर को ईशान पर बहुत गुस्सा आ रहा था। उसने अपना हाथ उठा लिया और बोली, अगर अभी मेरे पास नहीं है तो खींचकर थप्पड़ पड़ेगा तुम्हें। ईशान और ज्यादा डर गया और उसने एलविश के सीने में मुंह छुपा लिया और जोर से बोला, अंकल। कहर ने गुस्से से ईशान को देखा। एलविश ने गुस्से से कहर को देखा और बोला, कैसा बिहेव कर रही हो तुम, कितना डर गया है वह। अगर तुम उसकी मम्मा भी हो तो तुम्हें कोई राइट नहीं है उस फोर्स करने का, वह अभी छोटा है और तुम्हारे ऐसी बिहेवियर से उस पर क्या असर पड़ेगा। कहर ने अपना हाथ नीचे किया और गुस्से में बोली, तुम कौन होते हो मेरे बच्चों के और मेरे बीच में बोलने वाले को? मैं अजनबियों के दखलंदाजी बर्दाश्त नहीं करूंगी। कहर ने गुस्से में कहा, ईशान मम्मा के पास आओ वरना मम्मा तुम्हें यही छोड़कर चली जाएगी। ईशान ने जैसे ये सुना वह जल्दी से छलांगा मारकर अपनी मम्मी के पास चला गया और कहर से चिपक गया।
एलविश बस ये देखते ही रह गया। एलविश ने ईशान को घूरा और उसके गाल को खींचते हुए बोली, बहुत बदमाश हो गए हो तुम, घर चलो, पनिशमेंट मिलेगी तुम्हें। ईशान ने कहर को हक करते हुए कहा, मम्मा सॉरी। कहर ने ईशान का घूरा और जोर से उसका गाल खींचा और बोली, तुम ना बहुत बड़े हो गए हो। एलविश कहर को देख रहा था जो अपने बच्चों पर गुस्सा कर रही थी और उसे गाल खींचकर पनिश कर रही थी, लेकिन उसमें भी उसे कहर का अपने बच्चों के प्यारी दिख रहा था, वह नेगेटिव कहीं से भी नहीं दिख रही थी। कहर ने एक नज़र एलविश की तरफ देखा और बोली, देखिए मिस्टर, आपने लिफ्ट में मेरे बेटे को कंफर्ट किया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया, इसके लिए मैं कंपनसेट कर सकती हूँ अगर आप चाहे तो ही। सुनकर तो एलविश का खून खोल उठा। अब उसकी इतनी हिम्मत की एलविश अग्निवंशी को कंपनसेट करने की बात कर रही है। कहर ने जब देखा कि एलविश उसे गुस्से से घूर रहा है तो वह मुड़ गई और बाहर की तरफ जाने लगी। विहान आहान, चलो तुम दोनों भी आ जाओ। तभी मनोज दास केबिन में आ गए। उन्होंने कहर और एलविश को देखा और बोले, सॉरी इतना वक्त लग गया। फिर उनकी नज़र अहान, विहान और ईशान पर गई। उन तीनों को देखकर वह कंफ्यूज हो गए क्योंकि वह एक जैसे ही दिख रहे हों और तो और उनके नाम भी दूसरे से मिलते जुलते थे। डॉक्टर मनोज दास को नहीं पता था कि इन तीनों में से बड़ा वाला कौन है, छोटा वाला कौन है और बीच वाला कौन है। कहर ने डॉक्टर मनोज दास को देखा और बोली, डॉक्टर मैं आपसे बाद में अपॉइंटमेंट ले लूंगी, लेकिन फिलहाल मुझे जाना होगा और मैंने आपको जो फाइल दी है उसके अंदर पिछले सारी मेडिकल रिपोर्ट्स हैं और जो दवाइयाँ पहले यूज की जा रही थी उनके बारे में डिटेल्स भी है। डॉक्टर डॉक्टर मनोज दास ने कहा, ओके मैं आपसे बाद में इस बारे में डिस्कस करूंगा। कहर केबिन से बाहर चली गई और उसके पीछे पीछे आहान विहान भी जा ही रहे थे कि उन्होंने पीछे घूम कर एक नजर एलविश घूर कर देखा, जैसे कह रहे हो दूर रहो मेरे भाई से वरना मैं आपको छोड़ूंगा नहीं। कहते हुए आहान और विहान दोनों लिटिल डेविल स्माइल करने लगा। एलविश ने उन दोनों पिदियों को देखा और भौहें उचकाते हुए खुद में बोला, ये दोनों कुछ ज्यादा ही अपनी उम्र से चालाक हैं। अपने तीनों बेटे को लेकर होटल वापस आ गई। ईशान आहान विहान तीनों को नहला रही थी। ईशान आहान विहान तीनों नंगू पंगू बाथटब में बैठे हुए थे और एक दूसरे के शैम्पू कर रहे थे। कहर अपने बेटे को देखकर मुस्कुरा रही थी, भले उसके बेटे जितना भी बड़ा बनने की कोशिश करे लेकिन वह थे तो अभी बहुत ही छोटे और उसकी नज़र में तो उसके बेटे कभी बड़े नहीं होने वाले। समीर हैदराबाद गया हुआ था किसी काम से, काम बड़ा इम्पोर्टेंट था इसलिए उसे अर्जेंटली कल रात को निकलना पड़ा। वह जाना नहीं चाहता था लेकिन कहर ने जबरदस्ती उसे भेज दिया ये कहकर कि वह हैंडल कर लेगी। समीर ने कहर को कहा था कि वह शाम तक वापस आ जाएगा। कहर ने अपने तीनों बेटों को देखा और समझाते हुए बोली, अहान बिहान ईशान मम्मा की बात ध्यान से सुना, तुम तीनों हमारे सामने जो शख्स रहता है उससे दूर रहोगे। तभी ईशान झट से बोला, लेकिन क्यों मम्मा, वह अंकल तो अच्छे हैं। कहर ने ईशान को गुस्से से देखा और डांटे हुए बोली, वह बहुत गंदे और बुरे अंकल हैं, तुम उनसे दूर रहोगे।
समझे? अगर तुमने मम्मा की बात नहीं मानी तो मम्मा तुम्हें उल्टा लटका देगी और खुद से दूर बोर्डिंग स्कूल भेज देंगी, कहर ने ईशान को डराते हुए कहा। अपनी मम्मा की धमकी सुनकर ईशान का मुंह लटक गया और वह डर गया। वही अहान और विहान ने आज्ञाकारी बच्चों की तरह कहा, ओके मम्मा, हम उन बुरे अंकल से दूर रहेंगे, वैसे भी वह हमें पसंद नहीं। ये सुनकर कहर के चेहरे पर स्माइल आ गई और उसने प्यार से कहा, मेरे प्यारे बेटे। ईशान, अहान, विहान तीनों खुश थे कि उनकी मम्मा अब उनसे गुस्सा नहीं थी। कहर इतना तो समझ गई थी कि उसे यहाँ पर काफी वक्त लगेगा क्योंकि डॉक्टर मनोज दास अपना काम बहुत सलीके की और धीरज से करते हैं और कहर भी उन्हें गुस्सा दिलाने का बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकती थी, इसलिए उसने सोचा था कि वह अपना काम यहीं से करेगी कुछ दिनों के लिए जब तक ये सब कुछ सॉर्ट आउट नहीं हो जाता। वैसे भी उसे ऑनलाइन मीटिंग करनी थी और उसके पास जो मेल आया था उसका जवाब भी देना था। कहर अभी कुछ दिन पहले हुई मीटिंग के रिजल्ट का वेट कर रही थी। उसने अपना 100% दिया था और उसे शो था कि प्रोजेक्ट उसे ही मिलेगा क्योंकि उनका आइडिया अनाइंग और प्रेशियस माइंड ब्लोइंग था। कहर ने अपने तीनों बेटों को नहलाया और फिर उन तीनों को बारी बारी से टॉवल से लपेट दिया और बोली, तुम तीनों बिल्कुल शैतानी नहीं करोगे, मम्मा अभी तुम तीनों के लिए कुछ बनाकर लेकर आती हैं। कहते हुए कहर रूम से बाहर चली गई। ईशान, आहन, विहान ने एक दूसरे को देखा। विहान ने तिरछी नजरों से ईशान को देखा और तेवर में बोला, तुम्हें वह अंकल इतनी पसंद क्यों है, ऐसा भी उनमें क्या खास है? ईशान ने विहान को घूरा और दादागिरी करते हुए बोला, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ, तमीज से बात करो। तुमने जैसा कहा था वह अंकल वैसे बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि वह बहुत अच्छे हैं। विहान चिढ़ते हुए बोला, वह बूढ़े अंकल बहुत ही बुरे हैं, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है उन्हें लेकर। ईशान गुस्से में बोला, वह अंकल बहुत अच्छे हैं, उन्होंने मेरी मदद की, तुम्हें उन्हें लेकर कोई गलतफहमी हुई है, वैसे भी तुम बहुत झूठ बोलते हो। कहते हुए इंसान ने विहान की तरफ पॉइंट किया। अहान विहान और ईशान की बहस को देख रहा था। उसके दोनों भाई लड़ रहे थे इस बात पर कि वह बूढ़ा अंकल अच्छा है या बुरे। कहर ने किचन से ही आहान, विहान, ईशान को आवाज देते हुए कहा, तुम तीनों जल्दी से डाइनिंग टेबल पर आओ। ईशान, आहान, विहान ने अपनी मम्मा की आवाज सुनी तो एक दूसरे को देखा। विहान और ईशान ने एक दूसरे से मुंह फेर लिया। तीनों ने जल्दी से कपड़े पहने और डाइनिंग टेबल पर आकर बैठ गए। कहर ने किचन से अपने तीनों बेटों को देखा और फिर खाने का खाने की प्लेट लेकर डाइनिंग टेबल पर आ गई और बोली, चलो गुस्से करोगे, आज मम्मा ने क्या बनाया है? ईशान, विहान और अहान तीनों सच में पड़ गए कि आज उनकी मम्मा ने उनके लिए क्या बनाया है।
मम्मा ने आज क्रीमी पास्ता बनाया है, कहते हुए ईशान ने अपनी जीभ को होठों पर फेरा है। कहर ने अपनी गर्दन ने में हिला दी, निशान का मूल अटक गया। मम्मा ने आज पास्ता बनाया है, आहान जागते हुए बोला। कहर ने अपनी गर्दन ना में दिला दी, जिससे आहान का मुंह बन गया। मम्मा नहीं, आज चिकन लॉलीपॉप बनाया है। विहान चिकन का बहुत शौकीन था बचपन से ही और यह बात कहर को अच्छे से मालूम थी। एलविश ने उन दोनों पिदियों को देखा और भौहें उचकाते हुए खुद में बोला, ये दोनों कुछ ज्यादा ही अपनी उम्र से चालाक हैं। अपने तीनों बेटे को लेकर होटल वापस आ गई। ईशान, आहान, विहान तीनों को नहला रही थी। ईशान, आहान, विहान तीनों नंगू पंगू बाथटब में बैठे हुए थे और एक दूसरे के शैम्पू कर रहे थे। कहर अपने बेटे को देखकर मुस्कुरा रही थी, भले उसके बेटे जितना भी बड़ा बनने की कोशिश करे लेकिन वह थे तो अभी बहुत ही छोटे और उसकी नज़र में तो उसके बेटे कभी बड़े नहीं होने वाले। समीर हैदराबाद गया हुआ था किसी काम से, काम बड़ा इम्पोर्टेंट था इसलिए उसे अर्जेंटली कल रात को निकलना पड़ा। वह जाना नहीं चाहता था लेकिन कहर ने जबरदस्ती उसे भेज दिया ये कहकर कि वह हैंडल कर लेगी। समीर ने कहर को कहा था कि वह शाम तक वापस आ जाएगा। कहर ने अपने तीनों बेटों को देखा और समझाते हुए बोली, अहान, बिहान, ईशान, मम्मा की बात ध्यान से सुना, तुम तीनों हमारे सामने जो शख्स रहता है उससे दूर रहोगे। तभी ईशान झट से बोला, लेकिन क्यों मम्मा, वह अंकल तो अच्छे हैं। कहर ने ईशान को गुस्से से देखा और डांटे हुए बोली, वह बहुत गंदे और बुरे अंकल हैं, तुम उनसे दूर रहोगे, समझे? अगर तुमने मम्मा की बात नहीं मानी तो मम्मा तुम्हें उल्टा लटका देगी और खुद से दूर बोर्डिंग स्कूल भेज देंगी। कहर ने ईशान को डराते हुए कहा। अपनी मम्मा की धमकी सुनकर ईशान का मुंह लटक गया और वह डर गया। वही अहान और विहान ने आज्ञाकारी बच्चों की तरह कहा, ओके मम्मा, हम उन बुरे अंकल से दूर रहेंगे, वैसे भी वह हमें पसंद नहीं। ये सुनकर कहर के चेहरे पर स्माइल आ गई और उसने प्यार से कहा, मेरे प्यारे बेटे। ईशान, अहान, विहान तीनों खुश थे कि उनकी मम्मा अब उनसे गुस्सा नहीं थी। कहर इतना तो समझ गई थी कि उसे यहाँ पर काफी वक्त लगेगा क्योंकि डॉक्टर मनोज दास अपना काम बहुत सलीके की और धीरज से करते हैं और कहर भी उन्हें गुस्सा दिलाने का बिल्कुल भी रिस्क नहीं ले सकती थी, इसलिए उसने सोचा था कि वह अपना काम यहीं से करेगी कुछ दिनों के लिए जब तक ये सब कुछ सॉर्ट आउट नहीं हो जाता। वैसे भी उसे ऑनलाइन मीटिंग करनी थी और उसके पास जो मेल आया था उसका जवाब भी देना था। कहर अभी कुछ दिन पहले हुई मीटिंग के रिजल्ट का वेट कर रही थी। उसने अपना 100% दिया था और उसे शो था कि प्रोजेक्ट उसे ही मिलेगा क्योंकि उनका आइडिया अनाइंग और प्रेशियस माइंड ब्लोइंग था। कहर ने अपने तीनों बेटों को नहलाया और फिर उन तीनों को बारी बारी से टॉवल से लपेट दिया और बोली, तुम तीनों बिल्कुल शैतानी नहीं करोगे मम्मा, अभी तुम तीनों के लिए कुछ बनाकर लेकर आती हैं।
कहते हुए कहर रूम से बाहर चली गई। ईशान आहन विहान ने एक दूसरे को देखा। विहान ने तिरछी नजरों से ईशान को देखा और तेवर में बोला, तुम्हें वह अंकल इतनी पसंद क्यों है, ऐसा भी उनमें क्या खास है? ईशान ने विहान को घूरा और दादागिरी करते हुए बोला, मैं तुम्हारा बड़ा भाई हूँ, तमीज से बात करो। तुमने जैसा कहा था वह अंकल वैसे बिल्कुल भी नहीं है, बल्कि वह बहुत अच्छे हैं। विहान चिढ़ते हुए बोला, वह बूढ़े अंकल बहुत ही बुरे हैं, तुम्हें कोई गलतफहमी हुई है उन्हें लेकर। ईशान गुस्से में बोला, वह अंकल बहुत अच्छे हैं, उन्होंने मेरी मदद की, तुम्हें उन्हें लेकर कोई गलतफहमी हुई है, वैसे भी तुम बहुत झूठ बोलते हो। कहते हुए इंसान ने विहान की तरफ पॉइंट किया। अहान विहान और ईशान की बहस को देख रहा था। उसके दोनों भाई लड़ रहे थे इस बात पर कि वह बूढ़ा अंकल अच्छा है या बुरे। कहर ने किचन से ही आहान विहान ईशान को आवाज देते हुए कहा, तुम तीनों जल्दी से डाइनिंग टेबल पर आओ। ईशान आहान विहान ने अपनी मम्मा की आवाज सुनी तो एक दूसरे को देखा। विहान और ईशान ने एक दूसरे से मुंह फेर लिया। तीनों ने जल्दी से कपड़े पहने और डाइनिंग टेबल पर आकर बैठ गए। कहर ने किचन से अपने तीनों बेटों को देखा और फिर खाने का खाने की प्लेट लेकर डाइनिंग टेबल पर आ गई और बोली, चलो गुस्से करोगे, आज मम्मा ने क्या बनाया है? ईशान विहान और अहान तीनों सच में पड़ गए कि आज उनकी मम्मा ने उनके लिए क्या बनाया है। मम्मा ने आज क्रीमी पास्ता बनाया है। कहते हुए ईशान ने अपनी जीभ को होठों पर फेरा है। कहर ने अपनी गर्दन ने में हिला दी, निशान का मूल अटक गया। मम्मा ने आज पास्ता बनाया है, अहान जागते हुए बोला। कहर ने अपनी गर्दन ना में दिला दी, जिससे आहान का मुंह बन गया। मम्मा नहीं, आज चिकन लॉलीपॉप बनाया है। विहान चिकन का बहुत शौकीन था बचपन से ही और यह बात कहर को अच्छे से मालूम थी। कहर ने तीनों बेटों को खाना सर्व कर रही थी क्योंकि वह चाहती थी उसके बेटे हेल्दी और फिट रहे और अनहाइजीनिक खाना ना खाएं, जिस वजह से वह अपने बेटों के लिए अच्छे तेल में खाना को कुक करती थी, जिससे उसके उनके बेटे को बॉडी हार्म ना हो। वैसे भी उनकी हेल्थ कंडीशन को देखते हुए वह इन सब चीजों को लेकर बहुत प्रोटेक्टिव हैं। विहान तो अपना चिकन लॉलीपॉप एंजॉय कर रहा था। कहर को समीर की भी चिंता हो रही थी क्योंकि उनकी बात सुबह ही हुई थी और ना ही उसके बाद मैसेज और कॉल हुआ। समीर ने एक बार भी मैसेज करके उसे बताया नहीं कि वह पहुंच गया या वह कब लौट रहा है, पर कहर को इतना यकीन था कि कोई ना कोई वजह तो रही होगी जिस वजह से समीर ने उसे इन्फॉर्म नहीं किया। खाने के बाद आहान, ईशान और विहान तीनों अपने कमरे में चले गए और अपना अपना आईपैड लेकर एक एक कोने में बैठ गए और कहर किचन में काम खत्म करके अपना लैपटॉप लेकर सोफे पर बैठ गई। उसने एक बार अपने बेटे को चेक भी किया था और उन तीनों को बिजी देखकर उसने डिस्टर्ब नहीं किया। कहर की आंखों के सामने वह पल घूमने लगे जब एलविश के साथ उसकी बहस हो रही थी। अनजाने में ही उसके हाथ अपने होठों पर चले गए और उसकी उंगलियां कांप गई। उसने गुस्से से अपने होठों को रगड़ा जैसे वह एलविश की छुअन तक को मिटा देना चाहती हो अपनी जिंदगी से। मैं तुमसे बहुत नफरत करती हूँ एलविश अग्निवंशी।
कहर के अब पुराने जख्म हरे हो गए थे और उसकी आंखों में नमी आ गई थी। तुम्हारी वजह से मैं अपनी फैमिली से दूर हो गई, आज मैं अपनी ही शहर में होते हुए भी उनसे नहीं मिल पा रही, तड़प गई हूँ मैं इन फाइव सालों में उनकी आवाज़ सुनने के लिए और नफरत करते हैं वह मुझसे सिर्फ तुम्हारी वजह से नजरें मिलाने की हिम्मत नहीं है मेरी। उनसे क्या जवाब दूंगी उनको कि उन्होंने जिस भरोसे के साथ तुम्हारे हाथ में मेरा हाथ दिया था वह हाथ छोड़कर मैं चली गई थी। कहर अंदर से डरी हुई थी अपने बच्चों को लेकर, अपनी इस छोटी सी फैमिली को लेकर कहीं वह लोग बिखर न जाए। कहर ईमेल चेक कर रही थी अपने बेटों की टेंशन में उसने कई दिनों से काम पर ध्यान ही नहीं दिया था और अभी तक प्रोजेक्ट का रिजल्ट भी नहीं आया। उसी पल कहर को एक मैसेज आया। उस मैसेज को देखने के बाद कहर गुस्से से बौखला गई और उसने फोन पर चिल्लाते हुए कहा, डिजाइन्स चोरी कैसे हो गए? How is it possible? वह हमारे डिजाइन हैं, ऐसा किसने किया है? How can you से कि हमने डिजाइन चोरी किए हैं, ये प्रोजेक्ट हमें मिलना चाहिए। सॉरी मैं, लेकिन आपकी जैसे डिजाइन्स हमें पहले ही किसी ने सबमिट किए हैं, अब हम कुछ नहीं कर सकते और ये प्रोजेक्ट मिस्टर बिजलानी को मिल रहा है। कहर ने गुस्से से कहा, मुझे मिस्टर बिजलानी से मिलना है, उनके डिपार्टमेंट के किसी शख्स ने चोरी की है। सॉरी, अगर आपको कुछ भी कहना है तो हमारे बॉस से कहिएगा। इतना कहने के बाद उस शख्स ने कॉल कट कर दिया। कहर गुस्से से चिल्लाई क्योंकि उसे इस प्रोजेक्ट से बहुत उम्मीद है और उसने अपना 100% दिया था। उसने अपनी डिजाइन्स को चेक किया, आखिर डिजाइन्स किसने चोरी की हैं। अब कहर की आंखों के सामने एक ही शख्स का चेहरा घूम रहा था। मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं एलविश अग्निवंशी, यह सब तुम्हारा किया धरा है ना, तुम ऐसी गिरी हुई हरकत पर उतर आओगे, मैं कभी सोचा भी नहीं था। कहर ने गुस्से से लैपटॉप बंद किया और अपने गुस्से से फ्लैट से बाहर निकली और सामने वाले फ्लैट पर जाकर जोर जोर से दरवाजा पीटने लगी, लेकिन काफी देर तक कोई भी बाहर नहीं निकला तो उसे लगा शायद कि एलविश अंदर नहीं है। कहर तो इस वक्त पागल हो चुकी थी क्योंकि उसकी सारी मेहनत पानी में जा रही थी। यह तुम्हें सही नहीं किया एलविश अग्निवंशी, प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को तुम कैसे मिक्स कर सकते हो। कहर अंदर आई और उसने अपनी कार की चाबी उठाए और वहां से चली गई। थोड़ी ही देर में वह एलविश के बिल्डिंग के सामने खड़ी थी। उसने गुस्से से उस बिल्डिंग को घूरा और बिना हिचकिचाहट के रिसेप्शन के पास गई। रिसेप्शन ने कहा, मैं आप अपना अपार्टमेंट दे, मेरे पास कोई अपार्टमेंट नहीं है। कहर ने चिल्ला कर कहा, सॉरी बट हम आपको ऐसे जाने नहीं दे सकते क्योंकि एक बार में सेक्रेटरी। कहर ने रिसेप्शनिस्ट की बात को इग्नोर किया और वहां से चली गई। रिसेप्शनिस्ट ने फोन पर कहा, मैम एक लेडी यहाँ पर हंगामा कर रही है, अगर आप कहे तो हम कोई एक्शन ले। कहर तो जब तक एलविश के फ्लोर पर पहुंच गई थी और लिफ्ट खोलते ही वह दंदनाते हुए उस तरफ गई तो बीच में एलविश की सेक्रेटरी दीपिका आ गई और उसने कहर को रोकते हुए कहा, आप ऐसे ही अंदर नहीं जा सकती विदाउट परमिशन। बाकी एम्प्लॉयज भी कहर को देख रहे थे और उसकी बदतमीजी को देखते हुए उन्हें लग रहा था कि शायद यहाँ पर कुछ होने वाला है। कहर गुस्से से बोली, मेरे सामने से हट जाओ। देखिए, अगर आपने हमारी बात नहीं मानी तो मुझे गार्ड को बुलाकर आपके यहाँ से बाहर फेंकना पड़ेगा। कहर ने सेक्रेटरी को एक लुक दिया और बोली, जस्ट शट अप। कहर ने सेक्रेटरी को साइड की और एलविश के ऑफिस के डोर पर नॉक किया। वही अंदर बैठा एलविश सब देख रहा था क्योंकि इंटीरियर डिजाइन ऐसा था कि वह अंदर से बाहर का सब कुछ देख सकता है, लेकिन बाहर का शख्स उसे नहीं देख सकता। एलविश यहाँ पर अचानक से कहर को देखकर हैरान था। उसने रिमोट से स्कैन किया जिससे कि वह कांच का दरवाजा खुल गया। कहर ने गुस्से से एलविश की तरफ देखा और वह अपनी चेयर पर लीन होकर बैठा था। उसके होठों पर डेविल स्माइल आ गई और वह बोला, वेलकम कहर अग्निवंशी ऊप्स रघुवंशी। कहर ने जैसे ही एलविश की डोमिनेटिंग आवाज सुनी उसके खून के अंदर जैसे चिंगारी लग गई। उसने अपने कदम एलविश की तरफ बढ़ते हुए जोर जोर से ताली मारने लगी और बोली, तो मेरे सामने बैठा शख्स Elvish Agnivanshi, sorry the great Agnivanshi इतना नीचे गिर जाएगा किसने सोचा होगा। कहर के लहजे और उसके शब्दों को सुनकर एलविश ने पेनी नजरों से उसे देखा और बोला, बिहेव योरसेल्फ कहर रघुवंशी, शायद तुम्हें मालूम नहीं है पर तुम मेरे ऑफिस में खड़ी हो, ये तुम्हारा घर नहीं है। तुम्हारा बिहेवियर के लिए मैं तुम्हें ऐसे धक्के मारकर बाहर निकल सकता हूँ, सिर्फ एक मिनट लगेगा। एलविश का मजाक उड़ाते हुए कहा, और आप कितना नीचे करेंगे, आपको क्या लगता है कि आप ये डर्टी गेम्स खेलेंगे और मैं आपके आगे झुक जाऊंगी? सॉरी मिस्टर अग्निवंशी, कहर रघुवंशी ने कभी झुकना नहीं सीखा। कहते हुए कहर ने गुस्से से एलविश के डेस्क पर पड़ी फाइल को उठाया और उसे दूसरी तरफ फेंक दिया। चिल्लाकर बोलती, तुम एक बिजनेसमैन तो नहीं लगते। एलविश कहर की बातें सुन रहा था। अंदर से तो उसका गुस्सा फूट चुका था, लेकिन फिर भी उसने अपने शब्दों को संजो रखा था। तुम बिजनेसमैन, बिजनेस इंडस्ट्री का नंबर वन किंग अब चोरियां करवाने लगा है किसी को डिमोटिवेट करने के लिए। अब वह इतना नीचे गिर चुका है कि वह अपने लोगों से चोरी करवाता है। तुम्हें क्या लगता है कि एक प्रोजेक्ट कैंसिल होने से तुम कहर रघुवंशी को तोड़ दोगे? तो ये तुम्हारी गलतफहमी है। फाइंड योर इन्फॉर्मेशन अग्निवंशी। कहर रघुवंशी ने खुद को मेहनत से बनाया है, किसी के आगे भीख नहीं मांगी है, जो भी हूँ अपने दम पर हूँ। पर तुम क्या हो एलविश अग्निवंशी, कभी खुद के अंदर झांक कर देखा है? तुम मुझसे बदला लेने के लिए इतना नीचे गिर जाओगे, मैं कभी सोचा नहीं था। वह बिजनेसमैन ही क्या जो अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ को मिक्स करें।
तुम्हें जो ट्रिक खेली है खेलो, लेकिन तुम्हारी डर्टी एंड हेल गेम्स से कहर रघुवंशी झुक नहीं जाएगी। तुमने ये सब कर कर अपनी हैसियत दिखाई है कि तुम असल में हो क्या। एलविश का गुस्सा फूट पड़ा और वह जोर से टेबल पर हाथ मारते हुए खड़ा हुआ और चिल्लाकर बोला, तुम यहाँ आकर बदतमीजी कर रही हो और मेरे ऊपर एलिगेशंस लग रही हो, वह भी विदाउट प्रूफ। मुझे प्रूफ की और किसी के सिक्योरिटी की जरूरत नहीं है। नो who I am, तुम कितने गिर सकते हो यह मुझसे बेहतर कौन बन सकता है। कहर ने एलविश की आंखों में देखते हुए कहा, कहर रघुवंशी I warn you, तुम मेरे ही ऑफिस में आकर मेरी इंसल्ट कर रही हो, तुम्हारे पास कोई प्रूफ नहीं है तो तुम मुझ पर ऐसे ही झूठे एलिगेशन कैसे लगा सकती हो। ऑलवेज गुस्से से कहकर पास आया और उसका हाथ पकड़ लिया और चिल्लाते हुए बोला, तुम मुझ पर झूठे एलिगेशंस लग रही हो, मैंने कोई डिजाइन नहीं जुड़ा है और रियली तुम हो जो मुझे पर बात करना चाहते हो, तुम्हारे सिवा ये हरकत कौन कर सकता है। अब मुझे लगने लगा है कि तुम नंबर वन बिजनेसमैन भी ऐसे ही बने हो, लोगों के आइडियाज चुरा कर। शायद तुम्हें डर था कि मैं तुम्हारे होते हुए आगे कैसे निकल गए। कहर जैसे भी बुनियाद इल्जाम को सुनकर एलविश का दिमाग खराब हो गया और उसने कहर का हाथ जोर से पकड़ते हुए कहा, एलविश अग्निवंशी को किसी को बर्बाद करने के लिए चोरी का या झूठ बोलने का सहारा नहीं चाहिए। वह चुटकियों में जो किसी को भी बर्बाद करना चाहता है बर्बाद कर सकता है और डर्टी गेम्स तुम जैसे लोग खेलते हैं, अग्निवंशी नहीं। अगर तुम्हें प्रोजेक्ट नहीं मिला तो तुम इतना बौखला और पागल जाओगी कि तुम मेरी ऑफिस में आकर मुझ पर ही चिल्ला रही हो और झूठा इल्जाम लगा रही हो। फिर किसने डिजाइन्स चुराए? कहर ने तंज करते हुए कहा। एलविश ने कहर की आंखों में देखते हुए कहा, don't know, लेकिन तुम विदाउट प्रूफ जाकर मुझ पर इल्जाम लगा रही हो, मैं इसके लिए तुम्हें जेल भेज सकता हूँ। कहर ने अपने होठों को भींचा और उसने एलविश का हाथ दूर से झटकते हुए बोले, डरते होंगे सब तुमसे, लेकिन कहर रघुवंशी नहीं, तुम जैसे शख्स को मैं अच्छे से जानती हूँ और तुम पर ट्रस्ट करना तो अपने आप में ही बेवकूफ़ी है, ना इसके कैरेक्टर का पता है और न ही कमिटमेंट का। कहर की बातों को सुनकर एलविश की भौहें सिकुड़ गई और उसने कहर की तरफ देखते हुए कहा, कैरेक्टर की बातें देखो कर तो कौन रहा है और कमिटमेंट कहते हुए वह जोर से हंसा और बोला, तुम खुद को बेहद अच्छे से जानती हो, तुमने कभी मिरर में देखा है खुद को, इसका परफेक्ट एग्जाम्पल हो तुम कहर रघुवंशी। कहर ने गुस्से से तिरछा मुस्कुरा कर कहा, जस्ट शट अप, जो खुद बेकिरदार हो वह बाकी किरदारों को भी बेकिरदार करने की कोशिश करते हैं। कभी झंकार देखा है खुद के अंदर की किस तरीके के इंसान हो तुम? अगर तुम्हें नहीं पता तो मैं बताती हूँ, द ब्लडी बास्टर्ड। सो अभी कहानी जारी रहेगी।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।